कभी कभार interview के वक्त आपसे ऐसे सवाल पूछे जाएँगे जिसका answer आपको नहीं पता होगा, तब आप क्या करेंगे? मैं बताता हूँ। इस video में हम आपको देंगे top four tips on how to answer when you don't know the answer during an interview. नमस्ते, हेलो, आदाब। Shuruvaat Kar Indeed Par में आपका स्वागत है। Video के एंड तक जरूर वेट कीजिए क्योंकि हम आपके लिए एक Bonus Tip भी लाए हैं जो आपको कुछ गलतियों से बचने के लिए हेल्प करेगा। तो चलिए बढ़ते हैं टिप्स की तरफ। Tip number one, take your time to answer. Time लेकर answer दीजिए। जब इंटरव्यूअर आपसे सवाल पूछे जिसका जवाब आपको ना पता हो, तब परेशान होकर आप सोचने लगेंगे कि चलो भाई कुछ भी बोल देते हैं, लेकिन मैं ये रिकमेंड नहीं करता। अपना टाइम लेके जवाब देने से आपको मौका मिलता है क्वेश्चन को एनालाइज करके ब्रेक डाउन करने का, और ये आपको दिए गए इंफॉर्मेशन के बारे में ध्यान से सोचने का मौका भी देगा। ऐसा करने से आप अपने जवाब को लॉजिकली ऑर्गेनाइज कर सकते हैं ताकि आपका answer वेल स्ट्रक्चर्ड और क्रिस्प रहे। ये इंटरव्यूअर को दिखाएगा कि आप काम, कंपोज्ड और कॉन्फिडेंट हैं और नर्वसनेस में बड़बड़ा नहीं रहे हैं। थोड़ा सा टाइम पाने के लिए आप इंटरव्यूअर से ये कह सकते हैं, may I take a minute to think about that, या can you please repeat the question. ये कहने के बाद आप कुछ टाइम ले सकते हैं ताकि आप अपना answer फॉर्म कर सकें। अब दोस्तों, हमारा भी एक प्रॉब्लम सॉल्व कर दीजिए। इस video को like, share और subscribe कीजिए ताकि हम आपके सारे interview से रिलेटेड प्रॉब्लम्स सॉल्व करने में आपकी हेल्प कर सकें। Tip number two, don't be afraid to ask for clarification. Clarification के लिए पूछने से मत डरिए। Clarification के लिए पूछना एक अच्छी स्ट्रैटेजी है, स्पेशली जब आप answer के बारे में श्योर नहीं हैं। ये आपके क्वेश्चन को पूरी तरह समझने की और एक थॉटफुल और रेलेवेंट answer देने की एबिलिटी को दिखाता है। जब इंटरव्यूअर आपको क्वेश्चन के बारे में ज्यादा कॉन्टेक्स्ट ना दे या आप जानते नहीं वो कैसे answer की तलाश में हैं, तो आप clarification के लिए ऐसे पूछ सकते हैं, could you please give me more context for the question, या फिर I want to make sure I understand the question fully, could you please clarify. याद रखें कि it's better to ask for clarity than give a wrong answer. Tip number three, provide the information you do have. आपके पास जो जानकारी है वो बताइए। Interview के वक्त अगर आपको जवाब नहीं आता तब आप उस नॉलेज को प्रोवाइड कीजिए जो आपके पास ऑलरेडी है। Instead of not answering the question, आप कोई भी रेलेवेंट इंफॉर्मेशन, इंसाइट या एक्सपीरियंस जो आपके पास है वो शेयर कर सकते हैं। ये आपके कंट्रीब्यूट करने की इच्छा और अलग-अलग एरियाज की एक्सपर्टीज को हाईलाइट करता है। हालाँकि ये इस क्वेश्चन का डायरेक्ट answer नहीं है, लेकिन ये आपकी क्रिटिकल थिंकिंग और कॉन्वर्सेशन में वैल्यू लाने की एबिलिटी को दिखाता है।
फॉर एग्जाम्पल, एक सेल्स interview में अगर इंटरव्यूअर आपसे कोई सेल्स टेक्निक या स्ट्रैटेजी के बारे में पूछते हैं जो आपको पता ना हो, तो don't just admit you don't know. इसके बजाय आप आपके दूसरे सेल्स टेक्निक्स जो आपको ऑलरेडी पता है वो हाईलाइट कर सकते हैं। For example, I haven't used this particular sales technique, but I have had success with lead generation and building relationships. I'm also a quick learner and I'm confident I could apply your sales technique to this role. ये जवाब आपकी कॉम्पिटेंसी और अडेप्ट होने की एबिलिटी को दिखाता है। Tip number 4, talk about how you would find out the answer. आप answer कैसे ढूंढेंगे ये बताइए। अगर आपको interview क्वेश्चन का answer पता ही ना हो तो आप ऑनेस्टी के साथ इंटरव्यूअर को कह सकते हैं कि आपको उस सवाल का जवाब फिलहाल नहीं मालूम है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप इधर ही रुक जाएं। पहले एडमिट कीजिए कि आपको answer नहीं पता है। याद रखें कि यह करते वक्त आप अपने बारे में नेगेटिवली बात ना करें और बार-बार सॉरी ना कहें। फिर एक्सप्लेन कीजिए कि आप उस सवाल का जवाब कैसे ढूंढेंगे और फिर उनसे कहिए कि you will get back to them at the earliest. आपका जवाब कुछ ऐसा हो सकता है, I am sorry, I haven't had much exposure to that at my current workplace. In fact, one of the reasons I am looking for a new opportunity is to expand my knowledge around this topic. I'll study more on this topic and get back to you at the earliest. इससे इंटरव्यूअर को पता चलेगा कि आप ऑनेस्ट हैं और आप पूरी कोशिश कर रहे हैं to learn more about this topic. दोस्तों, अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए क्योंकि आ गया है टाइम जबरदस्त Bonus Tip का। Bonus tip, what not to do, क्या ना करें। अब हमने ये तो देख लिया कि इस situation में आप क्या कर सकते हैं, तो चलिए अब देखते हैं कि क्या नहीं करना है। घबराइए मत, जब आपको जवाब ना पता हो तब नर्वस फील करना normal है, लेकिन try to stay calm and composed. घबराने से आप क्लियरली नहीं सोच पाएंगे और इससे अच्छे से रिस्पॉन्ड करना मुश्किल हो सकता है। झूठा या बनावटी जवाब मत दीजिए। इंटरव्यूअर्स को आसानी से पता चल जाता है जब कैंडिडेट्स गलत या बनावटी जवाब देते हैं। ऑनेस्ट रहना काफी इंपॉर्टेंट है। आपको जवाब नहीं पता है, एडमिट करना is better than giving incorrect information. ज्यादा देर साइलेंट ना रहें, अपना टाइम लेके थॉट्स को कलेक्ट करना is totally okay, लेकिन ध्यान में रखें कि आप ज्यादा देर साइलेंट ना रहें क्योंकि ये ऑकवर्ड लग सकता है। इससे आप अनप्रोफेशनल और इनकेपेबल दिख सकते हैं। ये अवॉइड करने के लिए एक छोटा सा पॉज लीजिए और फिर ऑनेस्टली अपना answer दीजिए। अगर आप किसी भी क्वेश्चन के बारे में श्योर नहीं हैं तो टेक your time, अपने थॉट्स गैदर कीजिए और फिर ऑनेस्टली रिस्पॉन्ड कीजिए। ये आपके काम रहने का, क्रिटिकली सोचने का और सच्चाई के साथ answer देने की एबिलिटी दिखाता है। clarification के लिए पूछने से मत डरिए क्योंकि ये आपकी कमिटमेंट को दिखाता है टू अंडरस्टैंड द क्वेश्चन. इससे आप अपने लिसनिंग स्किल्स को हाईलाइट कर सकते हैं और क्लैरिटी के साथ रिस्पॉन्ड भी कर सकते हैं।
आपके पास जो कोई भी रेलेवेंट नॉलेज या एक्सपीरियंस है which is related to the question, वो शेयर कीजिए। ये आपके कंट्रीब्यूट करने की इच्छा और दूसरे एरियाज में एक्सपर्टीज को दिखाता है। तो मेरे साथियों, ये थे हमारे top 4 tips जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं if you don't know the answer during an interview. और अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपके लिए ऐसे ही और भी हेल्पफुल वीडियोस ला सकें। तब तक के लिए ना कर कोई फिक्र, Shuruvaat Kar Indeed Par.